Hi twelvies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने चैप्टर थ्री जिसका नाम है एलपीजी, एलपीजी बोले तो liberalisation, privatisation and globalisation. Guys उसमें आज हम करेंगे outsourcing का क्या मतलब होता है, जो कि एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट आज के टाइम में एस्पेक्ट बन चुका है हम लोगों की लाइफ का। Outsourcing, outsourcing का मतलब होता है गाइस जो काम हम खुद नहीं करना चाहते हो और हम बाहर से उसे कराते हैं तो उसे outsourcing कहते हैं। सो, बहुत सारी कंपनीज भी गाइस जब उनके कोई उनको ऐसा लगता था ये काम हम लोग ना करके अपना टाइम ना इन्वेस्ट करके बाहर से करा लें तो उसे outsourcing कहते हैं। So guys outsourcing is the contracting out some of its activity. Contract करते हैं हम कोई भी सम ऑफ इट्स एक्टिविटी, कोई भी activity to the third party, बाहर वाली पार्टी से, which were earlier perform by the, जो कि पहले वो ऑर्गेनाइजेशन परफॉर्म कर रही थी। अभी जैसे बहुत ज़्यादा अगर आप देखोगे outsourcing लोग एडवर्टाइजमेंट का करते हैं, एडवर्टाइजमेंट खुद से नहीं करते, वो एक एडवर्टाइजमेंट एजेंसी को हायर करते हैं जो उनकी एडवर्टाइजमेंट करती है। चाहे आज आपके टीवी पर जितनी भी एड्स आती हैं तो वो कंपनी एडवर्टाइजमेंट एजेंसी हायर करती है, चाहे वो टाटा टी की एड है, पार्ले जी की एड है या किसी भी ब्रांड की एड है। सो, उस गाइस उस चीज़ को outsourcing कहते हैं। जब कंपनी उसके लिए इतना पैसा अपनी एडवर्टाइजमेंट एजेंसी खोले फिर एडवर्टाइजमेंट कराए, इससे बेटर है कि वो एक एडवर्टाइजमेंट एजेंसी से कॉन्ट्रैक्ट कर लेती है और उन्हें पैसा देती है कि आप हमारी एडवर्टाइजमेंट करो। So that is called outsourcing. अब जब हम लोग अ, नाइनटीन नाइंटी वन में हम लोगों की न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी आई तो उस समय पर सबसे महत्वपूर्ण जो रोल, इम्पॉर्टेंट रोल जो प्ले किया गाइस वो outsourcing ने भी किया। अब बाहर की कंपनीज जो वो खुद काम नहीं कर सकती थी या उन्हें चीप लेबर इंडिया में नज़र आई, उनको लगा बहुत रिसोर्सेज इंडिया में सस्ते हैं, तो उन्होंने उन चीज़ों को इंडिया से आउटसोर्स किया। इसमें सबसे बड़ा गाइस जो आज के टाइम में आप लोग सुनते हो BPO, that is business process outsourcing, जो कि आपको कभी अगर आपके कोई कजन्स या ब्रदर सिस्टर हो तो आपने देखा होगा कि उनकी यूके, यूके से है या यूएस से कंपनी है या फिर उन लोगों का नाइट शिफ्ट ये सब चलता है। क्यों? क्योंकि उन्हें इन कंट्रीज़ के हिसाब से काम करना होता है। तो ये कंट्रीज़ जो होती हैं जैसे कि यूके या यूएसए, ये एक्टिविटीज़ को हायर करती है, इंडिया के एम्प्लॉयज़ को हायर करती है कि आप हमारा काम करोगे, इंडिया में बैठ के ही आपको कॉल्स अटेंड करनी है, कॉल्स पर आंसर करने हैं या मैनी मोर अदर वर्क्स। ऐसे ही ये अकाउंटेंट्स भी हायर करते हैं, ऐसे ही ये अदर बहुत सारे पार्ट्स, अ, काम जो हैं वो हायर करते हैं अपने बिजनेस का।
ठीक है, सो इसे outsourcing कहते हैं। और इंडिया में भी चीज़ें जो कंपनी खुद नहीं करती और बाहर से कराती है तो उसे outsourcing कहते हैं। सो जब 1991 में न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी आई तब बाहर की कंपनियों को इंडिया एक ऐसा लालच का सोर्स नज़र आया जहाँ पे काफ़ी सस्ती लेबर मिल जाती है, काफ़ी पढ़े लिखे लोग मिल जाते हैं और कम रेट पर काम करते हैं। तो इसलिए उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ों में इंडिया को हायर किया, इंडिया के एम्प्लॉयज़ को हायर किया और अपने यहाँ पे सेंटर्स खोल दिए जिन्हें हम कॉल सेंटर्स या बीपीओ कहते हैं, जिसमें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यानी कि आईटी बहुत ज़्यादा मेन माना गया, आपका Accounts बहुत ज़्यादा मेन माना गया, मतलब अकाउंटेंट का या फिर अदर बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट मेन माना गया। तो काफ़ी सारे क्षेत्र में गाइज इन्होंने काम किया। तो outsourcing से इंडिया को क्या बेनिफिट हुआ? जब बाहर की कंपनी से इंडिया के एम्प्लॉयज़ को चुना तो इंडिया में एम्प्लॉयमेंट जनरेट हुई, क्योंकि यहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट की बेशुमारी है। तो इंडिया में एम्प्लॉयमेंट जनरेट हुई, इंडिया में पैसा। अब आ, कई आपने सुना होगा कि ट्वेल्थ पास करके कोई कॉल सेंटर में लग गया, दो साल बाद उसकी चालीस हज़ार सैलरी है, पचास हज़ार सैलरी है, सिर्फ ट्वेल्थ कर रखी है उसने लेकिन इतनी सैलरी उठा रहा है। तो यानी कि वो उस काम में माहिर हो गया, बीपीओ में उसकी पोजीशन हाई हो गई, उसकी सैलरी बढ़ गई, कॉमन सी बात है। लेकिन एक सैलरी इतने कम लाइक education लेने के बाद, जबकि हमारे यहाँ पे आप देखोगे ग्रेजुएशन एमबीए करके भी सैलरी पैकेज स्टार्टिंग बड़ा कम मिलता है, राइट। तो इसलिए इंडिया में ये काफ़ी पॉपुलर हो गया just because of pay scale high था। तो इसे outsourcing कहते हैं, जब बाहर की कोई कंपनी या इंडिया की कंपनी अपना काम बाहर से करवाती है खुद ना करके, that is called outsourcing. ठीक है, समझ आया? अब इसके बाद गाइज इस चैप्टर का जो एक लास्ट छोटा सा टॉपिक रहता है that is World Trade Organization. World Trade Organization guys 1995 में एक बना, जो कि पहले था, पहले जिस नाम से इसे जानते थे उसमें इसे जी ए टी टी गैट के नाम से, that is General Agreement on Trade and Tariff, यानी कि एक एग्रीमेंट होता था ट्रेड और टैरिफ को लेके। ट्रेड बोले तो व्यापार को लेके, टैरिफ बोले तो गाइस टैक्सेस को लेकर एक एग्रीमेंट होता था कंट्रीज के बीच में। स्टार्टिंग 1948 से हुई थी। उस समय पर 23 कंट्रीज गाइस इसकी मेंबर थी। इन्होंने आपस में एक एग्रीमेंट बनाया कि हम आपस में क्या करेंगे, ट्रेड करेंगे और हमारे इतना टैरिफ रहना चाहिए, इतना रहना चाहिए, कम टैरिफ रहना चाहिए या बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ये इनका आपस का एग्रीमेंट था। ठीक है, ये इन्होंने क्यों किया था? ताकि एक दूसरे के साथ ये लोग बिजनेस कर सकें, राइट। अब उस समय पर 1948 के समय पर गाइस ये सिर्फ 23 कंट्री के साथ था, लेकिन बाद में आते आते 1995 में इसको एक नया रूप दे दिया गया और इसका नया नाम जो पड़ा वो पड़ा वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन 1995। और इस समय पर प्रेजेंट में गाइस टोटल एक कंट्रीज इसकी मेंबर है। कहाँ 1948 में 23 कंट्रीज थी और 164 आज इसकी मेंबर है, जिसमें इंडिया भी ऑफ कोर्स इसकी मेंबर है, यानी कि इंडिया भी WTO का पार्ट है। अब ये जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है बेसिकली एग्रीमेंट बनाता है कंट्रीज़ के बीच में कितना ट्रेड, अ, कैसे ट्रेड होगा, कितना टैक्सेस लगेंगे, और कई जगह पर अगर इन्हें, अ, टैक्सेस हटाने की ज़रूरत होती है टैक्सेस हटाते हैं, तो ये बेसिकली रूल्स एंड रेगुलेशन तैयार करता है हमारे ट्रेड को लेकर। और वही सारे जो भी एग्रीमेंट में रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं वो सारी कंट्रीज़ को मानने होते हैं, ठीक है। तो ये वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का ऑफ कोर्स इंडिया मेंबर है, तो वो भी, अ, इसके सारे रूल्स को अडॉप्ट करता है और इसके अकॉर्डिंग काम करता है, ठीक है। सो जो भी पॉलिसीज़ वगैरह बनती है ऑफ कोर्स इसको ध्यान में रखकर बनती है, क्योंकि हमारा एग्रीमेंट हो रखा है किसके साथ, WTO के साथ, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। और ये कब बना, 1995 में, that is the successor of G A double T, that is GATT का, ठीक है। उसे पहले हम इस नाम से जानते थे, लेकिन अब उसका नाम बदल चुका है, है ना। जैसे जगहों के नाम बदल जाते हैं, जैसे गुड़गांव को गुरुग्राम कर दिया गया, तो इसी तरीके से इसका नाम भी बदल दिया गया, ठीक है। लेकिन कई लोग ना गाइज उस समय पर इसके अगेंस्ट थे। क्या कहते थे कि इंडिया को इसका पार्ट नहीं होना चाहिए। क्यों, क्यों नहीं होना चाहिए? उनका सोचना ये था कि इंडिया इसका बेनिफिट नहीं उठाएगा, क्योंकि ज़्यादातर डेवलप्ड कंट्री अपनी चलाते हैं, अपने रूल्स एंड रेगुलेशन बनाते हैं और अपने हिसाब से काम करते हैं। तो इंडिया के, इंडिया तो एक डेवलपिंग कंट्रीज़ में है, अभी उठ रहा है ये कंट्री, तो इसको इसका ज़्यादा बेनिफिट नहीं हो रहा। अपनी मनमानी कौन कर रहा होता है? डेवलप्ड कंट्रीज। तो कई लोगों का ये कहना था कि इंडिया को इसका मेंबर नहीं बनना चाहिए, बट ठीक है, वो उनकी सोच है। ऐसे सोच मतलब ये बुक में लिखा है गाइस, ये लिखा है कि, अ, अ, लोगों ने ये चीज़ कही कि India should not be a member of this WTO, ठीक है। तो लोगों ने ये चीज़ कहा, और क्यों कहा वो मैंने आपको बताया, क्योंकि उनको ऐसा लगता था कि डेवलप्ड कंट्रीज़ जो हैं वो अपने रूल्स एंड रेगुलेशन इसमें एक तरीके से अप्लाई करते हैं, ठीक है। ये समझ आया। WTO basically rules and regulation के लिए, एग्रीमेंट के लिए आया था, ट्रेड के लिए। अब इसके बाद गाइस दो इंपॉर्टेंट टर्म्स है जो आपके एमसीक्यूज में पूछी जा सकती है। बायलेटरल ट्रेड किसे कहते हैं? बायलेटरल ट्रेड गाइस जब trade between the two countries, दो कंट्रीज के बीच में अगर एक देश है और दूसरा देश है, इनके बीच में अगर ट्रेड होता है तो उसे बायलेटरल ट्रेड कहते हैं। एंड मल्टीलेटरल ट्रेड जब more than a two countries, तीन चार पांच कंट्री आपस में ट्रेड करती हैं तो उसे मल्टीलेटरल ट्रेड कहा जाता है। आई होप आपको ये समझ आया होगा। सो गाइज ये एक छोटे से टॉपिक से हमारे एलपीजी चैप्टर के, आई होप आपको समझ आए, और अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करना है, और अपने डाउट आप मेरे से इंस्टा पे पूछ सकते हो, आईडी है tabita massey. Thank you.